गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हो आप सब? तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं। तो मेरा ब्लॉग सुबह से ही शुरू हो गया है, सुबह सुबह का टाइम है और मैं बना रही हूँ बेटी के टिफ़िन में ले जाने के लिए सैंडविच। परी ने कल ही बोल दिया था कि मम्मा मुझे कल सैंडविच ले जाना है, तो इसकी तैयारी मैंने रात में ही कर लिया। आलू उबाल के मैश करके मैंने फ्रिज में रख दिया था। आज सुबह उठी हूँ तो फिर उसको भूनी हूँ, मसाला डाल के सब कुछ भून के फिर बनाई हूँ, तो उसका टिफ़िन पैक करके दे दी। और अभी हस्बैंड गए उसको छोड़ने, वो जा भी चुकी है। तो इधर एक साइड में मैं दूध गर्म होने के लिए रख दी हूँ और बना रही हूँ दाल। साथ साथ खाना भी अब बना रही हूँ क्योंकि हस्बैंड को भी सुबह जल्दी ही ऑफिस के लिए निकलना होता है, इसलिए चावल दाल सब्जी रोटी बना रही हूँ। इधर मैं काट रही हूँ सब्जी। सब्जी मैं बना रही हूँ आलू और बीन्स वाली सब्जी आज मैं बनाऊँगी। बीन्स कब से पड़ा हुआ था फ्रिज में, तो इसको मैं शाम को ही साफ़ करके रख ली थी। डेली कुछ ना कुछ सब्जी बन जाता था, तो ये बहुत दिन से पड़ा हुआ था, तो इसीलिए मैं सोची कि चलो आज इसको काट पीट के बना देती हूँ, ये भी ख़त्म हो जाएगा। फिर संडे को सब्जी आता है हमारे यहाँ पे, संडे को सब्जी आता है और बीच में एक दिन और बृहस्पतिवार वाले दिन सब्जी ले आते हैं हस्बैंड। संडे को तो साथ में मैं भी चली जाती हूँ ले आने के लिए, और बृहस्पतिवार वाले दिन को क्या होता है कि हस्बैंड आते हैं ऑफिस से, तब लेके उधर से ही आते हैं। तो इधर मैं सब्जी में छौंक लगा रही हूँ, तो आप लोगों के साथ रेसिपी भी फटाफट से शेयर कर देती हूँ फ्रेंड। मुझे बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों रेसिपी शेयर करना। और देखिए सबसे पहले तो मैंने डाल दिया सरसों का तेल, फिर उसमें डाल दी हूँ कटा हुआ प्याज, लहसुन और हरा मिर्च, इतना काट के मैं डाल दी। फिर उसके बाद अब डाल रही हूँ मैं सूखा मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये है किचन किंग मसाला। इतना सब कुछ डालने के बाद इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। फिर अब इसको खूब अच्छे से चला लूँगी और भूनूंगी दो चार मिनट तक, जब तक कि अच्छे से तेल ना छोड़ दे। फिर इसमें मैंने डाल दिया अदरक और लहसुन का पेस्ट। फिर बहुत कम मसालों के साथ मैं बनाती हूँ सब्ज़ी। कोशिश करती हूँ कि डेली वाले जो सब्ज़ी होते हैं ना, तो कम मसालों के साथ और कम तेल के साथ बनाने की कोशिश मैं हमेशा करती हूँ कि थोड़ा हेल्दी रहे। और बीन्स वाली सब्ज़ी में ना मैं पानी नहीं डालती हूँ, बिना पानी का इसको अच्छे से धीमे आंच पर पकाती हूँ। तो इधर मेरा सब्ज़ी भी बन गया, दाल बन गया है, इधर देखिए चाय बन रहा है एक साइड में, रोटी बना रही हूँ, साथ साथ इतना काम कर रही हूँ। सुबह सुबह इतना भाग के सब सारा काम करना पड़ता है फ्रेंड के पूछिए मत। देखिए अभी दो रोटी बनाई हूँ ना, तो बाबू को एक रोटी और सब्ज़ी खिलाऊँगी और फिर उसको चाय दूँगी, अपने भी चाय पीऊँगी और फिर फिर से रोटी बनाऊँगी तो हस्बैंड का टिफ़िन पैक करूँगी और बाबू का भी सैंडविच मुझे बनाना है। तो ऐसे ही सारा काम फटाफट से सुबह सुबह निपटाती हूँ। सारा जब मैं काम कर लेती हूँ, झाड़ू पोछा कर लेती हूँ, तब जाके मैं नहाती हूँ। सुबह में सच में मुझे ना बहुत ज़्यादा ही काम हो जाता है। हस्बैंड का टिफ़िन पैक करना, दोनों बच्चे लोगों का टिफ़िन पैक करना, फिर बीच बीच में मुझे ना एक दो दवाइयाँ भी खानी पड़ती है तो फिर उसको याद से दवाई खाती हूँ। फिर ये रहता है कि टाइम से सारा काम हो जाए ना तो सही भी लगता है और इन लोग को भी लेट होने लगता है ना और बाबू को मुझे तैयार भी करना होता है, अपने से नहीं तैयार हो पाता है अभी। छोटा भी है, बेटी तो तैयार हो जाती है तो उसका टेंशन थोड़ा कम रहता है, लेकिन इसका तो टाइम से तैयार करो और स्कूल छोड़ने जाना पड़ता है मुझे ही। तो बाबू को स्कूल से छोड़ के आ गई हूँ तो इधर मैं धो रही हूँ बर्तन। देखिए कितना सारा बर्तन सुबह सुबह निकल गया और मैं बर्तन धो ली हूँ तो नहा वहा ली, फिर उसके बाद अभी थोड़ा सा तैयार हो रही हूँ और मैं पहन रखी हूँ आज साड़ी। अभी मौसम ठीक हो गया है ना तो मैं सोचती हूँ कि कभी-कभी बीच-बीच में साड़ी भी पहन लूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है साड़ी पहनना। इसके पहले वाले ब्लॉग पे भी मैं बता चुकी हूँ और मुझे ये भी बोलना बहुत अच्छा लगता है कि मैं साड़ी पहनी हूँ और साड़ी कभी-कभी पहनती हूँ ना तो बड़ी अलग से ही खुशी मिलती है। तो अभी सारा काम मेरा हो चुका है, मैं फुर्सत हो गई हूँ तो अभी बस खाना खाना बाकी है। तो अभी जा रही हूँ खाना निकालूंगी। आज सैटरडे है तो हस्बैंड की छुट्टी है, वो घर में ही है और बच्चे लोग बस स्कूल गए हैं। वो भी नहा धो लिए हैं, वो तो मेरे से पहले ही नहा लिए हैं, वो सुबह जल्दी नहा लेते हैं। तो धूप सेक रहे हैं, लेटे हुए हैं, तो वो बोल रहे हैं कि अनीता खाना निकालो। तो वही मैं अभी आ गई हूँ किचन में खाना निकालने के लिए। तो अब मैं काट रही हूँ सलाद, सलाद काटूंगी फिर उसके बाद खाना निकालूंगी। सलाद जैसे ही काट ली, मुझे ध्यान गया कि अरे सब्जी, रोटी और दाल तो मैंने बना लिया, चावल कहाँ है? चावल देखिए तो बना ही नहीं था। पहली बार ऐसा आज हुआ है कि मैं भूल गई हूँ चावल बनाना। मैंने सोचा ना कि थोड़ी देर बाद बनाऊंगी चावल तो चावल गर्म रहेगा, रोटी वोटी बना लेती हूँ क्योंकि मुझे आज गेहूँ धोना है, नहीं तो गेहूँ रोटी भी बाद में ही बनाती, लेकिन गेहूँ धोना था तो मैं सोची कि चलो रोटी भी बना लेती हूँ, चार पाँच ठो तो रोटी बनाना है, फटाफट से सेक लेती हूँ तो मुझे आराम रहेगा, क्योंकि गेहूँ धोना है तो उसमें भी तो आधा पौना घंटा लगेगा ही। तो अभी मैं चावल चढ़ाऊँगी, बनेगा। चावल पैक करके आ गई हूँ छत पे। मैंने सोचा कि चलो जब तक सीटी आ रहा है तब तक मैं गेहूँ ही चला लेती हूँ। देखिए इतना गेहूँ धोई हूँ क्योंकि मेरा गेहूँ ना ख़त्म हो गया धुला हुआ, जितना था उतना तो मैंने पिसवा दिया, अब इतना धो के फिर से रखूँगी, एक दो महीने के लिए धो के रख लूँगी, नहीं मौसम का कुछ पता ही नहीं रहता है कि कब बदल जाए। तो अभी धूप अच्छी वाली निकलने लगी है ना, तो इसलिए मैंने गेहूँ धो दिया है आज। आजकल आजकल रोज़ कर रही थी, तो आज हस्बैंड की छुट्टी थी तो ये इसलिए आज धो दी ना कि हस्बैंड छत पे चढ़ा देते हैं, नहीं तो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है ना तो मुझे चढ़ाने में थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए कोशिश करती हूँ कि जिस दिन छुट्टी रहे उसी दिन धो लूँ।
हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो सुबह सुबह का टाइम हो रहा है, सुबह का मैं बोलूँ तो ग्यारह बजे का टाइम हो रहा है। और आज क्या हुआ कि मैं, मेरा वैसे सारा काम हो गया है, नहाना धोना झाड़ू पोछा सब कुछ हो गया है और मैं आज गेहूँ भी धोई हूँ, छत पे फैला के आई हूँ। हस्बैंड ले गए थे, चढ़ाए हैं, तो मैं गई फैला के आ गई उसको, फिर चलाई भी हूँ अभी। फिर क्या हुआ कि आज क्या हुआ कि मैं ना खाना बनाई, चावल दाल सब्जी रोटी मुझे बनाना था और बच्चे लोगों के लिए आज मैं सैंडविच बनाई सुबह सुबह, तो वो लोग तो लेके चले गए स्कूल। फिर क्या हुआ कि दाल सब्जी और रोटी बना दी। मैंने सोचा कि चावल बाद में बनाऊंगी, उसमें मैं भूल गई। पहली बार मेरी से, मेरे से ना ऐसा गलती हुआ है, फर्स्ट टाइम मैं चावल बनाना ही भूल गई। जब गई हूँ सलाद काटी हूँ और दाल गरम करने लगी, तब देखी तो चावल ही नहीं, तो मैं अभी चढ़ाई हूँ, अभी बन जाए तो फिर हस्बैंड के लिए भी खाना निकालूंगी, फिर अपने भी खाऊंगी। जब मैंने उनको बताया तो थोड़ा सा गुस्सा भी कर रहे थे, कुछ बोले नहीं, बोले कि कहाँ ध्यान रहता है तुम्हारा। तो बस इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लिया कीजिए। अभी मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है, अभी जा रही हूँ खाना खाने, सीटी आ जाए तो, क्योंकि टाइम भी ज़्यादा हो गया। मैं सुबह का एक कप बस चाय पी हूँ, हस्बैंड तो वो भी कुछ भी नहीं खाए हैं अभी तक, नहा धो के बस धूप में लेटे हुए थे, फ़ोन में बात कर रहे थे किसी से। अभी जब गई खाना निकालने तो ऐसा हो गया, क्या करूँ, होता है कभी-कभी दिमाग से निकल जाता है। क्या हुआ ना कि मुझे गेहूँ धोना था, तो उसका मेरे दिमाग में था कि मुझे गेहूँ धोना है, अब चली गई गेहूँ धोने, उसमें भूल गई। तो कभी-कभी हो जाता है, अब मैं क्या करूँ, जानबूझ के तो मैंने ऐसा गलती किया नहीं। चलिए फिर मिलती हूँ थोड़ी देर में आप लोगों से।
हस्बैंड बालकनी में खाना खा रहे हैं धूप में और मैं कमरे में बैठ के खाऊंगी, मुझे टीवी भी देखना है। तो ये है मेरा खाना, निकाल चुकी हूँ। तो खाना वाना खाने के बाद मैं आ गई। देखिए हस्बैंड खाना खा के ना कैसे लेटे हैं धूप में, क्योंकि ये रात को दो बजे आए हैं, बहुत थक गए। अभी मैं मिल रही हूँ आप लोगों से दोपहर के तीन बजे। तीन बजे बाबू स्कूल से आता है तो आके ही ना तुरंत रोने लग गया। कल मैंने इसको स्कूल नहीं भेजा था, तो कल का जो क्लास वर्क और होमवर्क करवाया गया है ना, तो बोल रहा है कि मम्मा कल मैम ना मुझे मारेंगी, गुस्सा करेंगे कि होमवर्क और क्लास वर्क क्यों नहीं किया, इसलिए मेरा अधूरा है, नहीं हो पाया, इसलिए रो रहा है। आते ही खूब रोने लग गया, स्कूल से आते ही तुरंत ही मुँह लटका रखा था। तो मैंने पूछा बाबू क्या हुआ, तब तक रोने लग गया। तो वही मैं उसको फुसला रही हूँ, चुप करवा रही हूँ, थोड़ा सा उसको लाड कर रही हूँ। देखिए कैसे रो रहा है, बहुत छोटी छोटी बात में ना ये बहुत रोता है। अगर परी ना मेरी बेटी है जो, इसको अगर बोल देगी पागल कहीं का, तो इतने में ही दस मिनट के लिए हो जाएगा, रोने लग जाता है। बोलता मम्मा मुझे दीदी ना पागल बोली है। एकदम छोटी छोटी बात पे नॉर्मल बातें होगी तो वो भी उसको दिल पे ले लेता है और खूब रोने लगता है। मेरे हस्बैंड बोलते हैं कि तुम्हारे पे ही गया है रोने में। <laughs> सही बात है, मैं भी छोटी छोटी बात पे खूब रोने लग जाती हूँ। कुछ ज़्यादा ही बाबू भी इमोशनल है और मैं भी इमोशनल हूँ। तो अभी मैं मिल रही हूँ आप लोगों को शाम को फ्रेंड। उसका ड्रेस व्रेस चेंज करके खाना वाना खिला दी तो वो सो गया है। अभी वो बाबू ना मेरा सोया हुआ है, परी जग के टीवी देख रही है, वो जगी हुई है। तो इधर मेरी मम्मी ने खोया जो भिजवाया है, तो एक दिन मैंने हलवा बनाया, फिर अभी मैं बना रही हूँ गुलाब जामुन। अभी थोड़ा सा खोया बचा रखी हूँ, देखती हूँ उसका क्या बनाती हूँ। बहुत सारा था ना, कम से कम एक किलो के लगभग खोया था, तो हम चार लोग कितना खाएंगे, एक ही चीज़ तो खा खा के उब जाएंगे। इसलिए मैं सोची कि चलो घर का खोया है तो थोड़ा थोड़ा हर चीज़ बना लेती हूँ जो खोए से बनने वाली चीज़ है। तो गुलाब जामुन तो बनाना भी बहुत आसान है, तो मैंने सोचा चलो गुलाब जामुन ही बना लेती हूँ। और वैसे भी मेरे घर में सबका फेवरेट है, मेरा तो बहुत ज़्यादा ही फेवरेट है गुलाब जामुन। मिठाई में मुझे गुलाब जामुन बहुत ज़्यादा पसंद है और जलेबी, दो मिठाई मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। बाकी तो सब खाती हूँ लेकिन मेरा फेवरेट नहीं है, थोड़ा बहुत खा लेती हूँ। और हस्बैंड देख रहे हैं कि क्या क्या खाने में है, सो के उठे हैं ना, तो अभी देख रहे हैं कि खाना क्या क्या बचा है। मैं थोड़ा सा खाना खाऊंगा, भूख लगी है, तो हम कहे खा लीजिए। और गुलाब जामुन भी चेक कर रहे हैं, कह रहे हैं कि कैसा बनाई हो देखो ज़रा टेस्ट करके। तो तो वही अभी ना एक ठो खा के देखेंगे कि कैसा बना है। और बहुत अच्छा बना था, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बिल्कुल टूटा वूटा भी नहीं। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ अभी थोड़ी देर में कि मेरा गुलाब जामुन कैसा बना है। बहुत अच्छे से बन गया, जबकि मैंने कुछ डाला भी नहीं, थोड़ा सा मैदा मिलाई और खोया खूब अच्छे से उसको 10-12 मिनट तक अच्छे से मैश की, खूब ऐसे जैसे आटा गूँथते हैं ना, मसल मसल के उसको खूब गोल गोल बना ली। और फिर उसके बाद मैंने इसको तल दिया। तो अभी तेल गरम है तो मैंने सोचा चलो चिप्स भी तल देती हूँ, क्योंकि सब लोग मीठा खाएंगे तो उसके बाद ना थोड़ा नमकीन सा खाने का मन करता है, तो घर में नमकीन भी नहीं है तो इसलिए मैं चिप्स तल दी। ये बहुत पुराना है, एक साल पुराना चिप्स है, मैं बहुत पहले का बनाई होली टाइम का, तभी का भी है, ख़त्म भी होने वाला है। तो देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मेरा गुलाब जामुन कैसा बना है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, तोड़ करके मैं दिखा दी एक ठो आपको, बहुत अच्छा बना हुआ है सच में। हम लोग खाए ना, बहुत टेस्टी था।
तो शाम के टाइम ना चावल बच गया था थोड़ा सा, तो मैं इसको फ्राई कर रही हूँ कि भून दूँगी तो सब लोग खा लेंगे, ख़त्म हो जाएगा। ये परी के वजह से ना आए दिन मेरे घर में चावल बच ही जाता है और हस्बैंड भी चावल नहीं खाए, रोटी ही खा लिए दूसरे बार में, और मैं भी चावल खाई लेकिन बाबू नहीं खाया। तो कभी-कभी होता है ना कि बच ही जाता है, कम भी बनाओ तो भी बच जाता है कभी कभार, डेली तो नहीं बचता है, कभी-कभी बच जाता है, तो ऐसे ही फ्राई कर देती हूँ तो शाम को सबका नाश्ता हो जाता है। और बाबू सो के उठ गया है, इसको जगाया गया है ज़बरदस्ती, मैं ही उठा के ले आई हूँ। परी उठा रही थी ना तो खूब रोने लग गया, तो मैं उठा के ले आई। और परी भी एक साइड में कोने में बैठ के खा रही है। ये ना कैमरे में आना नहीं चाहती है, पता नहीं क्यों। इसको बोलती हूँ कि आया करो, सामने बैठा करो, लेकिन नहीं, ये ना हमेशा पीछे से बात करेगी, पीछे रहेगी, गुस्सा करने लगती है कि मुझे वीडियो में मत लाया करो। तो फ्रेंड आज का मेरा ब्लॉग बस यहीं तक। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और कमेंट करके आप बताना कि आप ब्लॉग कैसा लगा।